अमेरिका की स्पेस एजेंसी nasa ने विज्ञान की दुनिया में एक और मील का पत्थर अपने नाम किया है। जीवन की खोज में मंगल ग्रह पर पहले दो rover उतार चुकी nasa ने एक और rover की चुनौतीपूर्ण लैंडिंग कराने में सफलता हासिल की है। Perseverence rover लाल ग्रह के जेजेरो क्रेटर पर उतरा तो nasa की जेट प्रोपल्शन लेबोरेटरी के मिशन कंट्रोल में जश्न मनाया जाने लगा। वहीं rover ने उतरते ही अपना काम शुरू कर दिया। आखिर क्यों यह मिशन बेहद अहम है, आइए जानते हैं।
क्या मंगल पर है जीवन? nasa का Perseverance rover मंगल पर एस्ट्रोबायोलॉजी से जुड़े कई अहम सवालों के जवाब खोजेगा। इनमें से सबसे बड़ा सवाल है, क्या मंगल पर जीवन संभव है? यह मिशन न सिर्फ मंगल पर ऐसी जगहों की तलाश करेगा जहां पहले कभी जीवन रहा हो, बल्कि अभी वहां मौजूद माइक्रोबियल लाइफ के संकेत भी खोजेगा। Perseverance rover कोर वहां चट्टानों और मिट्टी से सैंपल लेगा और भविष्य में वहां जाने वाले मिशन इन सैंपल्स को धरती पर वापस लेकर आएंगे। दरअसल इन सैंपल्स को स्टडी करने के लिए वैज्ञानिकों को बड़े लैब की जरूरत होगी, जिसे मंगल पर ले जाना संभव नहीं है।
क्या भेजे जा सकेंगे इंसान? इसके अलावा मिशन ऐसी जानकारियां इकट्ठा करेगा और टेक्नोलॉजी को टेस्ट करेगा जिनसे आने वाले समय में मंगल पर इंसानों को भेजने का तरीका खोजा जा सके। इसमें सबसे अहम होगा मंगल के वायुमंडल में ऑक्सीजन बनाने का तरीका खोजना। Perseverence में Mars oxygen in situ resource utilisation experiment यानी मॉक्सी नाम की डिवाइस लगाई गई है, जो वहां ऑक्सीजन पैदा करने की कोशिश करेगी। इनके अलावा सतह पर पानी खोजना, लैंड करने के बेहतर तरीके ईजाद करना, एस्ट्रोनॉट्स के रहने लायक मौसम, धूल और पर्यावरण की स्थिति खोजना भी इस मिशन में शामिल है। Perseverence के साथ एक छोटा हेलीकॉप्टर इंजेन्युइटी भी भेजा गया है, जो पृथ्वी के वायुमंडल को छोड़कर कहीं और उड़ाया जाने वाला पहला रोडक्राफ्ट है। यह मंगल पर इस टेक्नोलॉजी का डेमो होगा और इसकी मदद से ऐसी जगहों की स्टडी आसान हो जाएगी जहां rover या इंसान नहीं जा सकेंगे। कहां मिलेंगे जवाब? लैंडिंग के बाद दो साल तक Perseverence जेजेरो क्रेटर में जीवन के निशान तलाशेगा। nasa के मुताबिक Perseverence के लिए ही जेजेरो क्रेटर सबसे सही जगह है और वहां एक्सपेरिमेंट किए जा सकते हैं। जेजेरो एक सूखी हुई प्राचीन झील का तल है। मंगल पर यह सबसे पुराना और सबसे रोचक स्थान है। भले ही आज यह झील सूख चुकी हो, उम्मीद की जा रही है कि झील के तले में या किनारे सेडिमेंट में कार्बोनेटेड मिनरल्स मिल सकते हैं। धरती पर जीवाश्म इन्हीं में मिलते हैं, इसलिए हो सकता है कि ये मंगल के इतिहास की परतें भी खोल सकेंगे। कैसे करेगा खोज? Perseverence में तेईस कैमरे और दो माइक्रोफोन लगे हैं। इसके मास्ट में लगा मास्टरकैम जेड ऐसे टारगेट्स पर जूम करेगा जहां वैज्ञानिक दृष्टि से रोचक खोज की संभावना हो। मिशन की साइंस टीम Perseverance के सुपरकैम को इस टारगेट पर लेजर फायर करने की कमांड देगी, जिससे एक प्लाज्मा क्लाउड जनरेट होगा। इसके एनालिसिस से टारगेट की केमिकल बनावट को समझा जा सकेगा। अगर इसमें कुछ जरूरी मिला तो rover की रोबोटिक आर्म आगे का काम करेगी।
कैसे होगी स्टडी? Perseverence का सबसे खास फीचर है इसका sample caching system. Motor, planetary gearbox और सेंसर से बना यह क्लीन और कॉम्प्लेक्स मैकेनिज्म पूरे मिशन की सफलता की अहम कड़ी है। मंगल पर मिले सैंपल्स को इसकी मदद से इकट्ठा करने के बाद सैंपल ट्यूब में डिपॉजिट कर दिया जाएगा। भविष्य में जब धरती से मिशन मंगल पर जाएंगे तो इससे ये सैंपल निकालकर वापस धरती पर लाएंगे। यहाँ इन्हें स्टडी किया जाएगा।